नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा या फिर हम चेयरमैन साहब के द्वारा कह सकते हैं, बड़ा धमाका, बड़ी गुड न्यूज साथियों, जो सुबह से ही युवाओं की बड़ी प्रॉब्लम आ रही थी उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कर दिया गया है। एक नया अपडेट आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं साथियों। फिलहाल ऑफिस तो नहीं है, लेकिन आपके लिए सूचना ऐसी थी जो आप तक पहुंचाना बेहद जरूरी थी साथियों। बड़ा मुद्दा है, उससे पहले ही वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि साथियों बेहतरीन अपडेट है वो आप तक सबसे पहले पहुंचाए जाते हैं। अभी अभी एचएसएससी के द्वारा एक नोटिस जारी किया गया है साथियों, और इस नोटिस में क्या समस्या थी जिसके द्वारा ये नोटिस जारी करके और आपकी समस्या का समाधान भी किया गया है। जो 1 और 2 जुलाई को एग्जाम होना है, जिसके एडमिट कार्ड 28 तारीख को आने थे, उनके लिए साथियों जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है उनके एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का मैसेज है उनके पास आ चुका है। लेकिन काफी युवा ऐसे हैं जो एलिजिबल हैं, यानी कि सीईटी क्वालिफाई हैं और उनके पास मैसेज नहीं आया है। तो वो बोल रहे हैं कि क्या कारण रहा है कि हमारे पास मैसेज नहीं आया, क्योंकि एसएससी ने जो नोटिस जारी किया गया था उसमें ऑल कैंडिडेटों को बुलाया था, यानी कि जो 12 ग्रुप थे उनमें सभी कैंडिडेटों को एग्जाम के लिए बुलाया था। फिर ऐसा क्या कारण रहा कि उनके पास मैसेज ही नहीं आया? तो साथियों इसका सबसे बड़ा कारण कैंडिडेट खुद था। कैंडिडेट खुद ने ऐसी बड़ी गलती कर रखी है जिसके कारण एसएससी को भी परेशानी उठानी पड़ रही है और कैंडिडेट के पास मैसेज नहीं आने का सबसे बड़ा कारण भी ये है। जब कैंडिडेट ने सीईटी मेंस के लिए फॉर्म अप्लाई किया उस समय ध्यान नहीं दिया उन्होंने, जैसे एएलएम या फिर स्टाफ नर्स या एमपीएसडब्ल्यू जो भी डिप्लोमा लगाया है साथियों, उसमें कैंडिडेट ने सिर्फ डिप्लोमा ऐड कर दिया, ये नहीं बताया कि डिप्लोमा किस ट्रेड से है, किस कैटेगरी की, यानी कि डिप्लोमा इन स्टाफ नर्स या डिप्लोमा इन एमपीएसडब्ल्यू या फिर एएलएम का। तो साथियों डिटेल नहीं दी गई और ना ही एएलएम की ट्रेड बताई गई। ये बड़ी परेशानी की वजह कैंडिडेट खुद था जिसने ये जानकारी नहीं दी है। अब एचएसएससी को भी परेशानी हो रही है और कैंडिडेट के पास मैसेज नहीं आने का सबसे बड़ा कारण भी यही है। दूसरा साथियों, जब ये इतनी बड़ी प्रॉब्लम हमारे पास भी आई, चेयरमैन साहब के समक्ष जैसे ही ये परेशानी पहुंची, तो आपको पता है हम बार-बार जो बातें कहते हैं साथियों कि चेयरमैन साहब इतना बड़ा मुद्दा, चाहे युवाओं के पक्ष में जो भी बातें होती हों और युवा चेयरमैन साहब के खिलाफ या पक्ष में हो वो एक अलग विषय रहता है, लेकिन साथियों चेयरमैन साहब लगातार युवाओं के हित में कार्य कर रहे हैं और इसका सबसे बड़ा प्रूफ आज का आप देख सकते हैं। युवाओं की कमी थी, लेकिन फिर भी तुरंत एक्शन लेते हुए और ये नोटिस जारी किया है कि या तो संडे तक आपकी जो भी कमी थी वो दुरुस्त हो जाए और संडे तक आपके पास मैसेज आ जाता है। अगर किसी कैंडिडेट के पास मैसेज नहीं आता है तो वो सोमवार को एचएसएससी ऑफिस विजिट करे और जो भी अपनी समस्या है वहां पर उस समस्या का समाधान एचएसएससी ऑफिस के द्वारा किया जाएगा। साथियों, बार बार युवाओं के प्रयास के द्वारा जब चेयरमैन साहब के समक्ष ये बड़ी परेशानी आई कि सर काफी युवाओं के एडमिट कार्ड नहीं आएंगे अगर उनके पास मैसेज नहीं आ रहा है, इसका मतलब तो साथियों आपकी फॉर्म अप्लाई करने की गलती का समाधान अब एचएसएससी ने ढूंढा है और ये नोटिस भी जारी कर दिया गया है, ऑफिशियल नोटिस, वो भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। साथियों, टेलीग्राम चैनल पर हमने ऑफिशियल नोटिस अपलोड कर दिया है। तो जिस भी कैंडिडेट के पास ये समस्या है वो समस्या दुरुस्त साथियों या तो संडे तक हो जाती है, वरना सोमवार तक आप एचएसएससी ऑफिस पहुंचे। ये कमी साथियों कैंडिडेट की थी। बार बार हम दोष एचएसएससी को देते हैं, लेकिन हर बार दोष एचएसएससी का नहीं, ये युवाओं का खुद का दोष है और गलती मंड दी जाती है एचएसएससी के ऊपर। अब साथियों जब बार बार मैसेज नहीं आ रहे थे तो लोग बोल रहे थे पता नहीं क्या धांधली हो रही है, कैसा सिस्टम चल रहा है, लेकिन सिस्टम सही है, हम खुद की कमी को नहीं देखते, दूसरी की कमी के ऊपर ज्यादा नजर रखते हैं। तो ये जो इंपॉर्टेंट खबर थी युवाओं के लिए खुशखबरी है, जिनके परेशानी बनी हुई है, जिनके पास मैसेज नहीं आया, उनका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो सकता है अगर वो एचएसएससी ऑफिस विजिट करें, लेकिन संडे तक का वेट करिएगा, हो सकता है आपकी समस्या का समाधान हो जाए। तो साथियों आपकी जो भी और भी कोई समस्या है वो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अपना बेहतरीन समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।